हेलो स्टूडेंट, आज आपका स्वागत है Nageen Best Digital चैनल पर। आज हम करेंगे क्लास नाइन्थ का चैप्टर Lakhnavi Andaaz, जिसे लिखा है यशपाल जी ने। यशपाल जी, पहले हम यशपाल जी के जीवन के विषय में थोड़ा जान लेते हैं, उनके जीवन परिचय को जानते हैं। यशपाल जी का जन्म सन 1903 में पंजाब के फिरोजपुर छावनी में हुआ। प्रारंभिक शिक्षा कांगड़ा में ग्रहण करने के बाद लाहौर के नेशनल कॉलेज से उन्होंने बीए किया। वहां उनका परिचय भगत सिंह और सुखदेव से हुआ। स्वतंत्रता स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी धारा से जुड़ाव के कारण वे भगत सिंह और सुखदेव जी से जब मिले तब उसके बाद वो स्वाधीनता संग्राम की क्रांतिकारी धारा से जुड़ गए और उनसे जुड़ने के कारण वे जेल भी गए और सन 1976 में उनकी मृत्यु हो गई। यशपाल जी की रचनाएं में आम आदमी के सरोकारों की उपस्थिति है। भाई उनकी रचनाओं में आम आदमी के सरोकारों की उपस्थिति है, वो उन्होंने कोई स्पेशल वो नहीं करी है रचनाओं में। वे यथार्थवादी शैली के विशिष्ट रचनाकार हैं। सामाजिक विषमता, राजनीतिक पाखंड और रूढ़ियों के खिलाफ उनकी रचनाएं प्रमुख है। इन उनके कहानी संग्रहों में ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजरे की उड़ान व दुलिया, फूलों का कुर्ता उल्लेखनीय है। भाई ये सब कहानी संग्रह उनकी उल्लेखनीय है। उनका झूठा सच उपन्यास भारत विभाजन की त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज है। उनका जो उपन्यास है झूठा सच, उसमें भारत की विभाजन के त्रासदी, जब उस समय जो नुकसान हुआ था उसका मार्मिक चित्रण किया गया है झूठा सच में। अमिता, दिव्या, पार्टी, कामरेड, दादा कामरेड, मेरी तेरी उसकी बात, अनेक उनके प्रमुख उपन्यास है, पर झूठा सच उसमें से भारत विभाजन की त्रासदी का मार्मिक दस्तावेज है। भाषा की स्वभावता और सजीवता उनकी रचनागत विशेषता है। भाई उनकी रचनाओं में भाषा स्वभाव और सजीव होती है। तो और इस चैप्टर में यशपाल जी कहते हैं, यूं तो यशपाल ने Lakhnavi Andaaz व्यंग्य यह साबित करने के लिए लिखा था। भाई यशपाल जी ने Lakhnavi Andaaz व्यंग्य जो करा था ना Lakhnavi Andaaz पर, तो यह साबित करने के लिए लिखा था कि बिना कथ्य के कहानी नहीं लिखी जा सकती, परंतु एक स्वतंत्र के रचना के रूप में इस रचना को पढ़ा जा सकता है। भाई एक स्वतंत्र रचना के रूप में इस रचना को पढ़ा जा सकता है। यशपाल इस पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष करते हैं। यशपाल जो है ना, लेखक जो हैं, वो पतनशील सामंती वर्ग पर कटाक्ष करते हुए कहते हैं कि जो वास्तविकता से बेखबर एक बनावटी जीवन शैली शैली का आदि है, वह जो वास्तविकता से बेखबर होता है और एक बनावटी जीवन को जीता है, कहना ना होगा कि आज के समय में भी ऐसे परजीवी संस्कृत को देखा जा सकता है। भाई आज के समय भी ऐसे परजीवी संस्कृत को देखा जा सकता है। तो इस इस तरह हमने लेखक के विषय को में देखा और अब हम देखते हैं कि Lakhnavi Andaaz चैप्टर में लेखक क्या व्यंग्य करता है, किस तरह वो बताना चाहता है। तो हमारे चैप्टर का नाम है Lakhnavi Andaaz. इसमें बताया गया है कि इसमें स्टार्टिंग में अनुभव और अनुभूति के विषय में बताया गया है। इसमें काफ़ी अंतर नहीं होता है, दोनों का सेम सेम अर्थ होता है, पर हम चैप्टर के जरिए बताते हैं कि अनुभूति और अनुभव के कैसे बताया गया है। मुफस्सिल की पैसेंजर ट्रेन चल पड़ने की उतावली में फुकार रही थी। भाई मुफस्सिल की जो पैसेंजर ट्रेन है ना, मुफस्सिल जाने वाली पैसेंजर ट्रेन है, वो चल पड़ने की उतावली में फुकार रही थी। भाई चलने को तैयार थी और वो सीटी बजा रही थी। भाई कहते ना, भाई टाइम हो गया, ट्रेन जल्दी चली जाएगी, तो वो उतावली में फुकार रही थी, धुआं छोड़ रही थी। आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए, आराम से सेकंड क्लास में जाने के लिए दाम अधिक लगते हैं। भाई अगर आप सेकंड क्लास के डब्बे में बैठ के जाओगे तो उसके पैसे ज़्यादा लगते हैं, टिकट के पैसे ज़्यादा होते हैं। दूर तो जाना नहीं था, भीड़ से बचकर एकांत में नई कहानी के संदर्भ में संबंध में सोच सकने और खिड़की से प्राकृतिक दृश्य देख सकने के लिए टिकट सेकंड क्लास का ही ले लिया। भाई लेखक को दूर तो जाना नहीं था यशपाल जी को, पर भीड़ से बचने के लिए लेखक को दूर तो जाना नहीं था, पर उन्हें कहानी के संबंध को में सोच सकने और प्राकृतिक दृश्य को देख सकने के लिए उन्होंने सेकंड क्लास का ही टिकट ले लिया, ताकि आराम से बैठकर वो एकांत में नई कहानी के संबंध में सोच सके। गाड़ी छूट रही थी। सेकंड क्लास के एक छोटे डिब्बे को खाली समझकर जरा दौड़कर उसमें चढ़ गए। भाई गाड़ी तो छूट ही रही थी, निकल वो फुकार मार रही थी गाड़ी जाने के लिए। तो सेकंड क्लास के एक छोटे डब्बे में को, सेकंड क्लास में एक डब्बा खाली था, खाली समझकर वो जोर से दौड़कर उसमें चढ़ गए। अनुमान के प्रतिकूल डिब्बा निर्जन नहीं था। भाई उन्होंने लगाया कि अनुमान लगाया था कि डब्बा खाली है, तो पर उनका अनुमान गलत था, उसके अनुकूल ही हुआ, प्रतिकूल हुआ कि वो डब्बा खाली नहीं था। एक बर्थ पर Lucknow की नवाबी नस्ल के एक सफ़ेद पोश सज्जन बहुत सुविधा से पॉलिथीन मार के मारे बैठे थे। पर Lucknow की नवाबी नस्ल के भाई एक बर्थ पर, एक सीट पर Lucknow की नवाबी नस्ल की एक सफ़ेद पोश सज्जन, भाई Lucknow के नवाब जो सफ़ेद कपड़े पहनकर नवाबी नस्ल के थे वो आदमी, वो सफ़ेद पोश कपड़े पहने हुए थे, सुविधा से अपनी सुविधा के अनुसार सीट पर पॉलिथी भाई क्रॉस लेग कर कर पॉलिथी मारकर बैठे हुए थे। सामने दो ताजे चिकने खीरे तौलिए खीरे तौलिए पर रखे थे और उनके सामने तौलिए के ऊपर दो ताज़ा ताज़ा चिकने चिकने खीरे रखे हुए थे। डिब्बे में हमारे सहसा कूद जाने से सज्जन की आंखों में एकांत चिंतन में विघ्न का असंतोष दिखाई दिया। भाई डिब्बे में हम एकदम सहसा कूद गए ना, चलती हुई ट्रेन में हम एकदम दौड़कर चढ़े तो सज्जन उस लखनवी की नवाबी नस्ल के जो सज्जन था उनकी आंखों में एकांत चिंतन में विघ्न, भाई उनकी जैसे एकांत में उनकी शांति में विघ्न पड़ गया हो, असंतोष दिखाई दिया उनकी आंखों में। सोचा हो सकता है कि यह भी कहानी के लिए सूझ की चिंता में हो, भाई यह यह भी हो सकता है कि वो भी कहानी लिखने की चिंता में हो, या खीरे जैसी अपदार्थ वस्तु का शोक करते देख जाने में के संकोच में हो। भाई खीरे जैसे अपदार्थ वस्तु का शोक करते हुए देखे जाने के संकोच में हो। नवाब साहब ने संगीत के लिए उत्साह नहीं दिखाया। भाई नवाब साहब ने तो संगीत के लिए कोई उत्साह नहीं दिखाया। हमने भी उनके सामने की बर्थ पर बैठकर आत्मसम्मान में आंखें झुका ली। भाई मैंने भी उसके सामने वाली सीट पर बैठकर उनसे आंखें चुरा ली और आत्मसम्मान किया, उनका आत्मा से सम्मान किया, बैठकर आंखें चुरा ली। खाली बैठे कल्पना करते रहने की पुरानी आदत है। भाई उनकी खाली बैठकर कल्पना करते रहने की तो पुरानी आदत है। नवाब साहब की असुविधा और संकोच के कारण का अनुमान लगा करने लगे। भाई नवाब साहब जो थे वो असुविधा और संकोच के कारण का अनुमान करने लगे। भाई ये सुविधा खत्म हो गई है उनकी और किस चीज़ का संकोच है वो अनुमान करने लगे। संभव है नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफ़ायत के विचार से सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो। भाई लेखक कहता है कि यशपाल जी कह रहे हैं कि यह भी संभव हो सकता है कि नवाब साहब ने बिल्कुल अकेले यात्रा कर सकने के अनुमान में किफ़ायत के विचार से, भाई राम से विचार करेंगे क्लास से, इसलिए सेकंड क्लास का टिकट खरीद लिया हो। और अब गवारा ना हो कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मंझले दर्जे में सफ़र करता देखे। भाई अब उन्हें कोई गवा, यह गवारा नहीं था कि शहर का कोई सफ़ेद पोश उन्हें मंझले दर सेकंड क्लास में सफ़र करता हुआ देखे।
अकेले सफ़र का वक्त काटने के लिए ही खीरे खरीदे होंगे। भाई उन्होंने, लेखक ने जो है अकेले सफ़र काटने के लिए ही खीरे खरीदे होंगे। अब किसी सफ़ेद पोश के सामने खीरा कैसे खाए? भाई किसी सफ़ेद पोश के सामने वो खीरा कैसे खाए? हम कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे कि हम अपनी निगाहें झुकाकर थोड़ी सी कान के पास से ऊपर करके कनखियों से नवाब साहब की ओर देख रहे थे। नवाब साहब कुछ देर गाड़ी को खिड़की से बाहर देखकर स्थिति पर गौर करते रहे। भाई नवाब साहब थोड़ी देर तो गाड़ी के बाहर देखते खिड़की से और फिर स्थिति पर गौर करते हैं कि क्या चल रहा है यहाँ पर। ओह, नवाब साहब ने सहसा हमें संबोधन किया। ओहो, एकदम अचानक से नवाब साहब ने हमें संबोधन किया, यानी हमसे बात की। आदाब अर्ज, नवाब साहब ने कहा कि आदाब अर्ज, अपने तरीके से संबोधन किया, यानी नमस्कार किया। जनाब खीरे का शौक फरमाएंगे? कि वो कहते हैं कि आप खीरे का, नवाब साहब कहते हैं कि आप खीरे खाएंगे। नवाब साहब का सहसा भाव परिवर्तन अच्छा नहीं लगा। भाई नवाब साहब का एकदम भाव में परिवर्तन अच्छा नहीं लग रहा था। भाप लिया, लेखक ने भाप लिया था कि आप शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए हमें भी मामूली लोगों की हरकत में लथेड़ लेना चाहते हैं। भाई लेखक ने ये भाप लिया था कि वो भी शराफत का गुमान बनाए रखने के लिए, भाई शरीफ आदमी दिखने के लिए मामूली लोगों की हरकत में लथेड़ लेना चाहते हैं। जवाब दिया, शुक्रिया किबला शौक फरमाए, भाई शुक्रिया आप ही खाएं। नवाब साहब ने फिर एक पल खिड़की से बाहर देखकर गौर किया। भाई नवाब साहब ने एक बार फिर से खिड़की के बाहर देखा और फिर एक सामने देखने लग गए और दृढ़ निश्चय से खीरों के नीचे रखा तौलिया झाड़कर सामने बिछा लिया और पूरे पक्के विश्वास के साथ, निश्चय के साथ खीरों के नीचे जो तौलिया रखा था उसे झाड़कर सामने बिछा लिया। सीट के नीचे से लोटा उठाकर दोनों खीरों को खिड़की से बाहर धोया। भाई नवाब साहब ने सीट के नीचे जो लोटा रखा था पानी का उसे उठाया, उसके पानी से खीरों को बाहर खिड़की से बाहर धोया और तौलिए से पोंछ लिया। जेब से चाकू निकाला, दोनों खीरों के सिर काटे, उन्हें गर्दन गोद कर झाग निक, निकाला। भाई खीरों के अंदर जो झाग होता है उन्हें काट कर निकाला उसने। फिर खीरों को बहुत एहतियात से छीलकर खाफों फाकों को करीने से तौलिए को पर सजाते गए। भाई उनको खीरों को एहतियात से छीला और उनकी फाके काटी और उसे तौलियों पर सजा दिया। Lucknow स्टेशन पर खीरा बेचने वाले खीरे के इस्तेमाल का तरीका जानते हैं। भाई Lucknow स्टेशन पे ना खीरा जो बेचते हैं वो खीरे के इस्तेमाल का तरीका जानते हैं। ग्राहक के लिए जीरा मिला नमक और पिसी हुई लाल मिर्च की पुड़िया भी हाजिर कर देते हैं। भाई वो खीरा को काटना जानते हैं, अच्छे से भाई हाजिर बेचना जानते हैं वो ग्राहक को किस तरह खीरा देना चाहिए। भाई जीरा मिला नमक होना चाहिए और पीसी हुई लाल मिर्च की पुड़िया भी खीरे के साथ वो देते हैं। नवाब साहब ने बहुत करीने से खीरे की फाकों को जीरा मिला नमक और लाल मिर्च की सुर्खी बुरक दी। भाई जैसे Lucknow स्टेशन पर खीरा बेचने वाले करते हैं, वैसे ही नवाब साहब ने खीरे के साथ किया। उनकी प्रत्येक भाव भंगिमा और जबड़ों के सफूड़न से स्पष्ट था कि उस प्रक्रिया में उनका मुख खीरे के रसास्वादन की कल्पना से प्लावित हो रहा था। भाई उनकी प्रत्येक भाव भंगिमा और जबड़ों की सफुरता से स्पष्ट था। भाई जो खीरों की फाकों को जीरा नमक मिलाकर लगा रहा था तो उसके, उनके भाव से ये स्पष्ट हो रहा था कि उस प्रक्रिया में उनका मुख खीरे के रस को स्वाद, खीरे के रस के स्वाद की कल्पना से प्लावित हो रहा है। भाई उनका मन इस प्रक्रिया को उससे जो वो कर रहे हैं, नवाब साहब कर रहे थे, उस प्रक्रिया से उनका मुख खीरे के रस के स्वाद की कल्पना से वे कल्पना कर रहे थे खीरे के रस का स्वाद कैसा होगा, से प्लावित हो रहा था। हम कनखियों से देखकर सोच रहे थे कि हमने, भाई लेखक कहता है कि हम कनखियों से देखकर सोच रहे थे कि मियाँ रईस बनते हैं, लेकिन लोगों की नज़रों से बच सकने के ख्याल से अपनी असलियत पर उतर आए हैं। भाई ये नवाब साहब तो बहुत रईस बनते हैं, लेकिन लोगों की नज़रों से बचने के लिए सेकंड क्लास की टिकट ले ली है, पर अब तो असलियत पर उतर आए हैं। नवाब साहब ने फिर एक बार हमारी ओर देख लिया। भाई नवाब साहब ने फिर से एक बार हमारी तरफ देखा। वल्ला शौक कीजिए, Lucknow का बालम खीरा है। भाई नवाब साहब कहते हैं कि आप शौक फरमाइए यानी खाइए, ये Lucknow का बालम खीरा है, बहुत अच्छा खीरा है। नमक मिर्च छिड़क दिए जाने से तेज ताजे खीरे की पनियाती फाके देखकर मुंह पानी में जरूर आ, आ रहा था। भाई नमक मिर्च छिड़क कर दिए जाने वाले ताजे खीरे की जो फाके थी उसको देखकर मुंह में पानी आ रहा था।
लेकिन इनकार कर चुके थे, पर लेखक तो इनकार कर चुके थे कि मुझे नहीं खाना, आप खाइए। आत्मसम्मान निभाना ही उचित समझा। भाई उन्होंने आत्मसम्मान को निभाना ही उचित समझा। उत्तर दिया, शुक्रिया। उन्होंने फिर से उनको उत्तर दे दिया, शुक्रिया। इस वक्त तलब महसूस नहीं हो रही थी। भाई उस टाइम उनको तलब नहीं महसूस हो रही थी खीरा खाने की। भाई उनको लग नहीं रहा था कि मुझे खाना चाहिए। मैदा भी जरा कमज़ोर है। भाई उनका मैदा भी थोड़ा कमज़ोर था कि भला शौक फरमाइए। वो फिर से बोले, नवाब साहब की आप शौक फरमाइए। नवाब साहब ने संतृष्ट आँखों से नमक मिर्च के संयोग से चमकती खीरे की फाकों की ओर देखा। भाई नवाब साहब ने फिर खीरे की फाकों की ओर देखा। खिड़की के बाहर देखकर दीर्घ निश्वास लिया। खीरे की एक फाक उठाकर होठों तक ले गए। भाई नवाब साहब ने खीरे की एक फाक उठाई और होठों तक ले गए। फाक को सूंघा, फाक को सूंघा, स्वाद के आनंद में पलकें मूंद गई। भाई उस खीरा इतना स्वाद लग रहा था कि उसकी उस स्वाद में पलकें बंद हो गई। मुँह में भर आए पानी की का घूंट गले से उतर गया। भाई मुँह के अंदर जो पानी भर गया था वो घूंट गले से नीचे उतर गया। तब नवाब साहब ने फाक को खिड़की से बाहर छोड़ दिया। नवाब साहब खीरे को की फाकों को नाक के पास ले जाकर वासना से रसास्वादन कर खिड़की से बाहर फेंकते गए। भाई नवाब साहब क्या कर रहे थे? खीरे की फाकों को नाक के पास ले जाते और वासना से रस का स्वाद लेकर और खिड़की से बाहर फेंकते जाते। नवाब साहब ने खीरे की सब फाकों को खिड़की से बाहर फेंककर तौलिए से हाथ और होठ पोंछ लिए। अब नवाब साहब ने, लेखक ये सब कुछ देख रहा था कि नवाब साहब ने एक एक खीरे की फाक उठाई और रस का स्वाद लिया नाक के पास ले जाकर और बाहर फेंक दिया और खीरे की सब फाकों को खिड़की से बाहर फेंक कर उन्होंने क्या किया, तौलिए से अपने हाथों को और होठों को पोंछ लिया। गर्व से गुलाबी आँखों से हमारी ओर देख लिया और बड़ी खुशी से उनकी, उन्होंने अपनी गुलाबी आँखों से हमारी ओर देखा। मानो कह रहे हो यह है खानदानी रईसों का तरीका। भाई वो ये कह रहे हो कि मानो कि यह खानदानी रईस इस तरह करते हैं, वो खाते नहीं हैं, उनका बस रस का स्वाद लेते हैं। नवाब साहब खीरे की तैयारी और इस्तेमाल से थक कर लेट गए। भाई नवाब साहब खीरे को काटने में और नमक मिर्च लगाने में ही इतना इस और उनको इस्तेमाल करने में थक गए और लेट गए। हमें तस्लीम में सिर खम कर लेना पड़ा। यह है खानदानी तहजीब, नफासत और नजाकत। भाई नवाब साहब ने कहा कि हमें खम कर लेना पड़ा, भाई सिर खम कर लेना पड़ा भाई तस्लीम में।
और ख़ानदानी तहजीब है ये, नफाजत है, नज़ाकत है, भाई ये हमारी नज़ाकत है। हम गौर कर रहे थे कि खीरा इस्तेमाल करने के इस तरीके को खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से संतुष्ट होने का सूक्ष्म, नफीस या एब्स्ट्रैक्ट तरीका ज़रूर कहा कहा जा सकता है। भाई हम यह गौर कर रहे थे खीरा इस्तेमाल करने के इस तरीके को खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से संतुष्ट होने का तरीका कहा जा सकता है। परंतु क्या ऐसे तरीके से उदर की तृप्ति भी हो सकती है? क्या नाक के पास ले जाकर सूंघने से क्या हमारे पेट की तृप्ति हो सकती है? नवाब साहब की ओर से भरे पेट के ऊँचे डकार का शब्द सुनाई दिया। भाई नवाब साहब जो, नवाब साहब के भरे पेट के पा, के ऊँचे डकार का शब्द सुनाई दिया। भाई उन्होंने एकदम डकार ली। लेखक ये सोच ही रहा था कि उनने एकदम डकार ली। नवाब साहब ने हमारी ओर देखकर कह दिया। भाई नवाब साहब ने हमारी ओर देखा और कह दिया, खीरा लजीज होता है लेकिन होता है सकील, नामुराद मैदे पर बोझ डाल देता है। भाई खीरा लजीज ज़रूर होता है लेकिन वो होता है बेकार, नामुराद हमारे कमजोरी बढ़ा देता है शरीर में। ज्ञान चक्षु खुल गए, पहचानना यह है कि नई कहानी के लेखक। भाई इससे ज्ञान के चक्षु खुल गए और उन्होंने पहचाना कि ये हमारी नई कहानी के लेखक हैं। लेखक ने क्या पहचाना कि नवाब साहब ही हमारी नई कहानी के लेखक हैं। खीरे की सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने का डकार आ सकता है तो बिना विचार घटना और पात्रों के खिला पात्रों के लेखक की इच्छा मात्र से नई कहानी क्यों नहीं बन सकती? भाई खीरे के सुगंध और स्वाद की कल्पना से पेट भर जाने, भाई बस उन्होंने सुगंधा, सुगंध ली थी और स्वाद की कल्पना ही की थी और पेट भर जाता है और डकार आ जाती है। तो बिना विचार के घटना और पात्रों के, ना तो कोई घटना है, ना कोई पात्र है और ना कोई विचार है, लेखक की इच्छा मात्र से ही नई कहानी क्यों नहीं बन सकती? तो इस प्रकार यशपाल सिंह, यशपाल जी ने इस पूरे चैप्टर में ट्रेन के अंदर सेकंड क्लास की टिकट लेकर बैठकर नवाब साहब की हरकतों को देखा और उसे महसूस करा और फिर उन्होंने कहा कि ये नई कहानी के लेखक हैं। तो अब हम आगे इसके अभ्यास के प्रश्न उत्तर करेंगे। आपने चैप्टर को अच्छे से पढ़ा और यशपाल जी के बारे में अच्छे से जाना कि उन्होंने इस चैप्टर को क्यों लिखा, किस लिए लिखा। भाई अपने मन की इच्छाओं को पूरा करने के लिए उन्होंने किस तरह अब ट्रेन में एकांत में सेकंड क्लास का डिब्बा ले, सीट लेकर उन्होंने अपनी कहानी को लिखना चाहते थे और किस तरह वो नवाब साहब से मिले और इस तरह आपने आपको चैप्टर में एक लाइन टू लाइन आपको समझाया और अब हम आपको अभ्यास के प्रश्न कराएँगे। और आशा है आपने चैप्टर को अच्छे से समझा होगा, जिससे आपको प्रश्न उत्तर करने में कोई मुश्किल ना हो।